मैं राहुल कुमार, स्वागत है आपका VARANYAM Education के इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस Video में आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं Bihar Beltron data entry operator का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और इस Video में हम एक, एक नंबर क्वेश्चन से लेकर साठ नंबर क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे। और आपको बता दें कि ये जो क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, ये बिहार BELTRON का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जो कि 22 तारीख बारहवां महीना 2019 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, नौ से नौ से नौ से दस शिफ्ट का। इस Video में जितने भी क्वेश्चन आपके साथ हम डिस्कस करेंगे, ज़्यादातर क्वेश्चन को हम कोशिश करेंगे कि उसे हम प्रैक्टिकली करके आपको एम एस एक्सेल में या फिर एम एस वर्ड का क्वेश्चन हो या फिर पावर पॉइंट का क्वेश्चन हो, उसे हम उसी जगह पे यानी कि वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट में जाकर आपको उसका प्रैक्टिकल करके दिखाएं। तो इस Video को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने के लिए, और खास करके अगर BELTRON की एग्जाम दे रहे हैं तो उसमें बहुत आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में आपको हेल्प मिलेगा। साथ ही मैं आपको बता रहे हैं कि इसे प्रैक्टिकल करके बताएंगे तो चीज़ें और भी आपको ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होने देंगे, आपको बहुत ईजी वे में सारी चीज़ें समझाएंगे। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन यह है कि यदि आप, पहला क्वेश्चन सुनिएगा कि यदि आप एम एस एक्सेल में एक टेक्स्ट बॉक्स, याद रखिएगा क्या बोल रहा है कि एम एस एक्सेल में एक टेक्स्ट बॉक्स सम्मिलित करना चाहते हैं यानी कि इंसर्ट करना चाहते हैं, तो आप इसे डैश डैश में पाएंगे, यानी कि डैश डैश में जाइएगा तब आप वहां पर से क्या कर सकते हैं कि एक टेक्स्ट बॉक्स एम एस एक्सेल में क्रिएट कर सकते हैं। तो इसका आंसर दिया है सेफ होगा, और ये वाकई में सेफ होता है। कैसे सेफ होगा, कैसे हम जानेंगे कि हाँ इसका आंसर सेफ होता है? तो चलिए हम आपको एक्सेल में ओपन करके यानी कि एक्सेल ओपन करके आपको हम दिखाते हैं कि एक्सेल में कहां पर यह फंक्शन होता है। जब आप इंसर्ट पे क्लिक करते हैं और इंसर्ट के अंदर इलस्ट्रेशन ग्रुप होता है और इसके अंदर शेप होता है, तो इसमें देखिएगा एक टेक्स्ट बॉक्स नाम का फंक्शन रहेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो इससे होगा क्या कि आप इसमें कुछ भी चीजें आप यहाँ पर से लिख सकते हैं। जैसे इस तरह से जो भी चीजें आपको लिखना था आप यहाँ पर से इस प्रकार से लिख लिए, और उसका साइज वगैरह बढ़ाना है तो आप साइज वगैरह भी बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत इससे नहीं होगा। कलर करना चाहते हैं तो कलर वगैरह भी कर सकते हैं, उसके लिए फॉर्मेट का इस्तेमाल कीजिएगा। इस प्रकार से कोई भी तरह का कलर जो भी आपको करना हो आप उसमें से कोई भी कलर पे क्लिक कर लीजिए। तो ये सब फंक्शन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन, एक नंबर क्वेश्चन को आपको बता दिए, कोई कंफ्यूजन नहीं है। अगर Video आपको अच्छा लगे लग रहा हो तो Video को लाइक कीजिए, चैनल में जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह का Video आपको मिलते रहेगा। साथ ही में आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको Video कैसा लगा, लेकिन हाँ, कमेंट करने से पहले पूरा Video देखिए कि आपको Video कैसा लग रहा है, चीज़ें आपको आपके लायक है या नहीं है, वो चीज़ें आप कमेंट करके बताइएगा। फिर अगला क्वेश्चन आपको सॉल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन यह है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पंक्ति यानी कि रो की ऊंचाई को समायोजित समायोजित कर, करता है ताकि ताकि हर एक नाम जो भी मान लिखते हैं, या सॉरी कहिए कि नाम इसमें बोल दिए कि हर एक मान जो होते हैं, मान के मतलब ये हो गया कि अगर कोई भी तरह का इसके अंदर उसके अंदर एंट्री करते, चाहे वो कोई नंबर हो या फिर कोई टेक्स्ट की तरफ हो, तो उसमें जब भी एंट्री करेंगे तो वो कॉलम क्या हो, ऑटो फिट हो जाए, यानी कि वो खुद से क्या हो जाए, एडजस्ट हो जाए, यानी कि जो नाम के अनुसार से क्या होगा उसका साइज ऑटोमेटिक सेट हो जाए। यानी क्वेश्चन क्या लिखा हुआ था यहाँ की कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पंक्ति, पंक्ति मतलब रो की हाइट को यानी कि ऊंचाई को समायोजित करता है ताकि हर एक मान पंक्ति या कॉलम के पूरी तरह से वो फिट रहे। तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं ऑटो फिट का। जैसे अगर आप एग्जांपल के तौर पे आपको हम यहाँ पर से दिखाते हैं कि किसी भी सेल में अगर यहाँ पर, चलिए यहाँ पर से हम लिख देते हैं इस प्रकार लिखे संडे, संडे लिखने के बाद जब हम इसे ड्रैग करेंगे तो क्या होगा कि कुछ ऐसे टेक्स्ट होगा जो इसमें एडजस्ट होगा इस सेल में और कुछ ऐसे टेक्स्ट होगा जो इसमें एडजस्ट नहीं होगा। तो जो एडजस्ट नहीं होगा तो देखिएगा लाइन के बाहर चला जाएगा। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सेल को सेलेक्ट कर लेना है। होम के अंदर यहाँ पर फॉर्मेट नाम का ऑप्शन रहता है और इसमें ऑटो फिट नाम का भी ऑप्शन दिखाएगा। देखिएगा ऑटो मतलब ऑटो फिट मतलब हाइट के बारे में बोल रहा है, यानी कि रो का हाइट और फिर यहाँ पर से कॉलम। तो यहाँ पर अभी फिलहाल कॉलम पे है बात है तो यहाँ पर से कॉलम पे क्लिक कर देंगे तो ये कॉलम में फिट हो जाएगा। अगर कोई ऐसा वर्ड है जो हाइट में नहीं एडजस्ट हो रहा है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो यहाँ पर से ऑटो हाइट फिट, यहाँ पर रो वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं ऑटो फिट रो हाइट पे क्लिक कर देंगे तो इससे क्या होगा, वो रो में हाइट में एडजस्ट हो जाएगा। यानी कि अगर एडजस्ट नहीं हो रहा है तब इसका इस्तेमाल करना, अगर एडजस्ट हो रहा है तब इसका इस्तेमाल नहीं करना है। यहाँ पे क्वेश्चन के तौर पे बोला गया था रो के बारे में, तो ऑटो फिट रो हाइट पे हम जाके क्लिक कर देंगे, जो कि होम के अंदर फॉर्मेट नाम का ऑप्शन में अवेलेबल होता है। अगला क्वेश्चन है, इसके बाद फिर तीन नंबर है कि इंटरनेट पर मेलिंग लिस्ट सेवा का उपयोग किसके लिए किया जाता है। यानी कि देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि इंटरनेट पे, इंटरनेट किस चीज से चलता है, तो जब तक आपके सिस्टम में इंटरनेट एक्सेस नहीं करेगा उसके लिए एक ब्राउजर चाहिए, यानी कि जैसे गूगल क्रोम, मोजिला हो गया और भी कई सारे ब्राउजर हैं, उसका इस्तेमाल करके आप इंटरनेट चलाते हैं। तो क्वेश्चन यह है कि इंटरनेट पर मेलिंग लिस्ट सेवा का उपयोग किसके लिए किया जाता है, तो इंटरनेट के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक संदेश को भेजने भेजने के लिए, यानी कि ईमेल को भेजने के लिए हमें इंटरनेट पे मेलिंग लिस्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये जो तीन नंबर आप क्वेश्चन देख रहे हैं उसका आंसर भी तीन नंबर ही होगा कि यह क्या क्वेश्चन है कि इंटरनेट के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक संदेश, संदेश मतलब जो मेल होता है उसको भेजने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है चार नंबर, चार नंबर क्वेश्चन यह है कि निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट की जो है सेव एज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। देखिए कोई भी आ, कुछ भी एक्टिविटीज़ अगर हम लोग करते हैं, एम एस वर्ड हो या एक्सेल हो या फिर पावर पॉइंट हो या फिर अदर कोई भी फाइल हो जिसमें कि सेव, सेव एज टाइप के फंक्शन होते हैं, तो अगर हम कुछ भी एक्टिविटीज़ किए और उस एक्टिविटीज़ को चाहते हैं उसी फाइल के अंदर सेव कर देने के लिए, तो कंट्रोल प्लस एस इस्तेमाल करते हैं उसका शॉर्टकट की। लेकिन अगर हम पहले से कोई फाइल बनाए हुए हैं और उसमें एक्टिविटीज़ जो किए हैं हम चाहते हैं वो एक नए जगह पर जाकर सेव हो, तो उसके लिए सेव एज का इस्तेमाल करते हैं, जिसका कि शॉर्टकट की होता है F12 होता है। याद रखिएगा F12 से एक बात को या और याद रखिएगा कि जैसे देखिएगा सिर्फ F12 button press कीजिएगा तो सेवेज होगा, लेकिन कंट्रोल के साथ अगर F12 button press कीजिएगा तो एग्जिस्टिंग ओपन फाइल होगा। यानी कि ओपन एग्जिस्टिंग फाइल का मतलब यह हो गया कि जो पहले से फाइल हमारे डॉक्यूमेंट में या फिर कंप्यूटर के किसी भी स्थान में जाकर सेव है तो कंट्रोल प्लस F12 press करके उस फाइल को हम ओपन कर सकते हैं। इस बात को भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि इसे दो आ, मतलब दो शॉर्टकट की होता है। सिर्फ अगर F12 press करेंगे तो सेवेज होगा फाइल और कंट्रोल के साथ करेंगे तो एग्जिस्टिंग ओपन फाइल होगा, यानी कि जो पहले से फाइल सेव किया उसे हम ओपन कर सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर पाँच है। पाँच नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एम एस वर्ड 2016 में प्रिंट फंक्शन किस मेन्यू के तहत उपलब्ध होता है? तो फाइल मेन्यू के तहत होता है। जैसे अगर आपको ओपन करना है तो आप यहाँ पर से वर्ड टाइप कर लीजिए। वर्ड टाइप करने के बाद हम इंटर बटन प्रेस कर दिए तो देखिए एम एस वर्ड ओपन हो रहा है और एकदम अपडेटेड वर्जन जो 2016 वाला वो ओपन करके आपको दिखा रहे हैं। तो अगर आपको प्रिंट करना है तो इसके लिए फाइल पे क्लिक कीजिए और इसमें देखिएगा कि लिस्ट में प्रिंट नाम का ऑप्शन दिखाएगा तो इस पर क्लिक करना होगा। साइड में यहाँ पर से देखिएगा प्रिंट प्रीव्यू शो करेगा। प्रिंट प्रीव्यू इसलिए शो करता है कि आपका पेज किस प्रकार प्रिंट आने वाला वो बताएगा और यहाँ पर से प्रिंट करने के कुछ फंक्शन जो होते हैं वो आपको दिखाएंगे। यानी कि फाइल मेन्यू पे क्लिक करके हम किसी भी डॉक्यूमेंट को या फिर किसी भी वर्कशीट को या फिर किसी भी प्रेजेंटेशन को, पावर पॉइंट रहेगा तो प्रेजेंटेशन, एक्सेल रहेगा तो वर्कशीट, अगर एम एस वर्ड रहेगा तो डॉक्यूमेंट को हम प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंट करने का शॉर्टकट की भी होता है control plus P, control plus P के जरिए भी प्रिंट कर सकते हैं या फिर फाइल पे क्लिक करके प्रिंट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके उसके जरिए भी हम प्रिंट कर सकते हैं। साथ ही हम उसका प्रिंट प्रीव्यू चेक कर सकते हैं। प्रिंट प्रीव्यू ये होता है कि आपका पेज किस प्रकार प्रिंट आने वाला वो बताता है। प्रिंट प्रीव्यू का शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एफ टू होता है। उसके बाद फिर अगला क्वेश्चन है छह नंबर कि हम अभी यानी कि जिस जिस सभी समय में हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं या फिर वीडियो बना रहे हैं, कहिए कि हम अभी किस पीढ़ी यानी कि जिसे कंप्यूटर का जनरेशन होता है, first generation, second generation, third generation, fourth generation और फाइव जनरेशन। तो अभी जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है या फिर जो अभी अगर आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो बताइएगा कि ये कौन से जनरेशन में कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। तो ये पांचवा जनरेशन वाला कंप्यूटर का क्या किया जाता है, उपयोग किया जाता है। पहला जनरेशन तो बहुत पहले था, आ, आ, तकरीबन वो इकतालीस से छप्पन तक का माना जाता है, ऐसे उसका एक सीक्वेंस बैठाया गया। देखिएगा जनरेशन कैसे बदलता है, जैसे ये भी क्वेश्चन आता है, जैसे अब ये क्वेश्चन को तो सॉल्व कर दिए कि हाँ भाई अभी अगर हम यूज कर रहे हैं तो ये हम जान गए कि मान लिया जाए वो पांचवा मतलब जनरेशन में, ये इसका आंसर है कि अब हम किसी आ, मतलब अब हम किस पीढ़ी का कंप्यूटर उपयोग कर रहे हैं, तो पांचवा पीढ़ी का कंप्यूटर जो है, पांचवा जनरेशन का कंप्यूटर जो है हम उपयोग कर रहे हैं। इंटरनेट कौन से पीढ़ी में आया था, तो चौथा जनरेशन में आया था। लेकिन ये जनरेशन होता क्या है, जनरेशन बनता कैसे कंप्यूटर का जनरेशन, तो कंप्यूटर का जनरेशन जो होता है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में जब चेंजिंग होता है, जब बदलाव होता है परिस्थिति के अनुसार, अपने ज़रूरत के अनुसार जब हम चीज़ों को बदलते हैं, तो उसी ड्यूरेशन में जब बदलाव होता है उसी ड्यूरेशन को एक जनरेशन बना दिया जाता है, एक पीढ़ी बना दिया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है सात नंबर कि मेलिंग में एड्रेस ब्लॉक निम्नलिखित में से किससे घिरा हुआ होता है? तो ये जो ग्रेटर देन और लेस देन से घिरा हुआ होता है। लेकिन एक बात को याद रखिएगा कि ग्रेटर देन और लेस देन तो ये भी होगा, दो नंबर भी आप देख रहे हैं कि ग्रेटर देन और लेस देन है, लेकिन हाँ मेलिंग का जो एड्रेस ब्लॉक होता है, एड्रेस ब्लॉक कहने का मतलब ये हो गया कि जिसमें कि आप नाम रहता है लिखा हुआ, आपका घर कहाँ, ये सारे तरह का चीज़ें होता है उसमें लिखा हुआ। अगर आपको मेलिंग से रिलेटेड बातें को जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ रहेगा मेलिंग वीडियो का। अगर मेलिंग से रिलेटेड चीज़ पढ़ना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करके आप चीज़ें को ऐड मतलब बहुत डीपली तरीके से पढ़ सकते हैं। साथ ही मैं आपको इसके बारे में यहाँ पर से बता देते हैं कि मेलिंग में एड्रेस ब्लॉक निम्नलिखित में से किससे घिरा हुआ होता है, तो डबल इन्वर्टेड कॉमा से घिरा हुआ होता है। याद रखिएगा इन्वर्टेड कॉमा से नहीं बोलना है, सॉरी इन्वर्टेड कॉमा बोल दिया यहाँ पर से, double increase than and decrease than से घिरा हुआ होता है। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, बाकी चीजें सही है, बता रहे हैं आपको फिर से कि double increase than and decrease than double वाला होगा तब उसके अंदर से क्या होता है, घिरा हुआ होता है। घिरा हुआ क्या होता है, जैसे आप उसमें नेम लिखा हुआ तो वो डबल जो ग्रेटर देन और लेस देन है तो उसके बीच में ही लिखा हुआ रहेगा आपका नाम है, फादर्स नेम है, जो भी चीजें आप दिए हैं एड्रेस के तौर पे तो वो सभी चीजें लिखा हुआ रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर अगला है आठ है कि निम्नलिखित में से कौन से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। देखिए सॉफ्टवेयर दो प्रकार का होता है, एक एक होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो इसमें जो आप बहुत सारे सॉफ्टवेयर का लिस्ट देख रहे हैं, सॉरी चार सॉफ्टवेयर का लिस्ट देख रहे हैं, तो ये जो पहला है लोडर नाम का, ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग है। ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग कैसे हो सकता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का लोडर जो होता है वो फाइल को लोड करता है, एक्सेस करता है और ऑपरेटिंग सिस्टम को भेजता है। उसी तरह से सिस्टम यूटिलिटी है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, जानते होंगे। लेकिन इमेज एडिटर जो होता है, कोई भी तरह का फोटो को एडिट करने का जो सॉफ्टवेयर हम इंस्टॉल करते हैं या फिर कहीं डाउनलोड करते हैं, फॉर एग्जाम्पल के तौर पे बता दें आपको एक दो सॉफ्टवेयर का नाम। हालांकि आप मोबाइल में तो बहुत तरह का एप्लीकेशन का या फिर कहिए कि ऐप्स का इस्तेमाल किए होंगे, लेकिन अगर कंप्यूटर के तौर तरीके से अगर कुछ हाईलाइटेड भी है, जैसे कि आप नाम सुने होंगे फोटोशॉप का, पेज मेकर का, कोरल ड्रॉ का, ये सब चीज़ का फोटो एडिट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं जिससे कि फोटो एडिट किया जाता है। तो जो फोटो एडिटर है या फिर एम एस ऑफिस है, टाइपिंग मास्टर है, टैली है, और भी कई ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जिसे हम मतलब ये देखिएगा, पहले आपको इसके दो चीज़ें के बारे में आपको हम क्लियर अच्छे तरीके से समझाते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं? सिस्टम सॉफ्टवेयर वह सॉफ्टवेयर होता है जिससे कि सिस्टम को कंट्रोल किया जाता है तथा क्या होता है, जो हम इनपुट देते हैं यानी कि इंस्ट्रक्शन जो भी दिए उस इंस्ट्रक्शन को वो क्या करता है कि वो समझाता है प्रोसेस को, वो बताता है कि ये इंस्ट्रक्शन आया, उसके बाद आउटपुट जो भी उसमें प्रोसेस करना है करके उसे बाद दीजिए, आउटपुट डिवाइस के जरिए देता है। लेकिन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर उसको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो होता है वो यूजर के अनुसार से होता है, यानी कि जो मेरे जरूरत है उसके अनुसार से क्रिएट किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर आप अकाउंटिंग का काम करते हैं तो आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को मतलब डाउनलोड कीजिएगा। अगर हम इमेज एडिट करते हैं तो हम इमेज एडिटर का इस्तेमाल करेंगे। कोई लोग अगर एम एस ऑफिस पे काम ज़्यादा करता है तो एम एस ऑफिस इंस्टॉल करेगा। कोई अगर टाइपिंग ज़्यादा करता है तो टाइपिंग इंस्टॉल करेगा। तो जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो होता है वो यूजर के ज़रूरत के अनुसार से क्रिएट किया जाता है। अब हम जैसे इमेज एडिटर की बात कर रहे हैं, अगर हम उसे डॉक्टर लाइन में भेज दें तो उसका क्या काम है, वहाँ पर तो कोई काम नहीं होगा। तो अगर डॉक्टर लाइन वाला को हम अपने पास लाएंगे तो उसका भी कोई काम नहीं होगा। तो ये क्या होता है, ज़रूरत के अनुसार से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्रिएट किया जाते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है नाइन नंबर कि एम एस एक्सेल में एफ भी किस प्रकार का फंक्शन है, तो ये फाइनेंशियल फंक्शन, ये फाइनेंशियल होता कहाँ है, तो फार्मूला मेन्यू के अंदर होता है। तो चलिए आपको हम इसके बारे में प्रैक्टिकल दिखाते हैं। तो जैसे यहाँ पर फार्मूला मेन्यू पे क्लिक कर लिए और इसमें देखिए कई सारे यहाँ पर से ऑप्शन यहाँ पर से दिए हुए हैं। For example insert function, auto sum, recent, financial. तो फाइनेंशियल पे जाइएगा तो इसमें एफ वी नाम का फंक्शन आपको दिखाई देगा। आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि एफ वी नाम का फंक्शन आपके स्क्रीन पे यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये एफ वी नाम का फंक्शन जो होता है एक्सेल के अंदर फाइनेंशियल ऑप्शन के अंदर अवेलेबल होता है। फिर क्वेश्चन नंबर दस है, दस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है कि एक्सेल प्रारूप में दिनांक प्राप्त करने के लिए किस फंक्शन का उपयोग करेंगे, जिसमें कि वर्ष, माह, तारीख, आपूर्ति के लिए उपयोग करना होगा। तो इक्वल टू आप डेट दीजिएगा। जैसे आपको हम एक एग्जांपल के तौर पे आपको दिखा देते हैं कि जब आप यहाँ पर से इक्वल टू दीजिएगा, उसके बाद जब डेट लिखिएगा ना, तो यहाँ पर से डेट लिखने के बाद ब्रैकेट स्टार्ट कीजिएगा, तो आप अपने स्क्रीन को जूम करके देख सकते हैं यहाँ पर से क्या लिखा हुआ, ईयर, मंथ और डेट। उसी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन में क्या बोला गया है, वर्ष, माह और तारीख, यानी कि ईयर, मंथ और डेट। इसके बारे में कौ, कौन सी चीजें दिखाता है, तो इक्वल टू जब हम डेट लगाएंगे तब ये फंक्शन शो करेगा। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, डेट होगा। और आप इसके बारे में प्रैक्टिकल जाके करके देख सकते हैं। इक्वल टू दीजिएगा, डेट लिखिएगा, ब्रैकेट स्टार्ट कीजिएगा, तो चीजें आपके पास इंस्ट्रक्शन खुद शो करने लगेगा। फिर क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, देखिएगा ग्यारह नंबर क्वेश्चन अगर आप लोग पावर पॉइंट, जितने भी लोग अभी वीडियो देख रहे हैं उनको बता देते हैं कि अगर आप लोग पावर पॉइंट पढ़े हैं या फिर अगर नहीं पढ़े तो आगे चल के जरूर कभी पढ़िएगा। तो जब पावर पॉइंट पढ़िएगा ना तो ये क्वेश्चन को आप गलत कर दीजिएगा, यानी कि क्वेश्चन गलत नहीं है, बस तो इसका ना ऑप्शन है और जो इसका आंसर है वो गलत दिया हुआ है। कैसे गलत है ये इसके बारे में हम आपको अच्छे तरीके से बताते हैं। देखिए ये क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन मेरे सामने नहीं फेस कर रहे हैं जो बेल्ट्रॉन के अनुसार से उसका आंसर गलत है, लेकिन अब ये क्या सोच के दिया है इसके बारे में तो हमें नहीं पता, बट हमारे अनुसार से और हमारे जो प्रैक्टिकल के अनुसार से ये क्वेश्चन का आंसर गलत है। तो इसका आंसर होना क्या चाहिए था, तो इसका आंसर एनिमेशन होना चाहिए था। देखिए क्वेश्चन को समझिए क्या है लिखा हुआ कि स्लाइड लेआउट में निम्नलिखित में से कौन सा सेक्शन, यहाँ पर से क्या बोल रहा है, कौन सा सेक्शन यानी कि अनुभाग नहीं होता है। तो इसमें कौन सा अनुभाग नहीं होता है, तो मेरे अनुसार से एनिमेशन अनुभाग नहीं होता है। बाकी लिस्ट हो गया, चार्ट हो गया, टाइड्स हो गया। आप सोचते सुन, सुने आ, सोच रहे होंगे कि पावर पॉइंट में तो सुने हैं कि हमेशा एनिमेशन यूज किया जाता है, लेकिन हम ये नहीं बोल रहा है कि एनिमेशन, यहाँ पर से उसका लेआउट बोल रहा है, स्लाइड के लेआउट। यहाँ पर से साफ क्वेश्चन पढ़िएगा क्या लिखा हुआ है कि स्लाइड के लेआउट में निम्नलिखित में से कौन सा सेक्शन यानी कि अनुभाग नहीं होता है। तो चलिए इसके बारे में भी आपको हम पावर पॉइंट में दिखाते हैं। तो हम यहाँ पर से पावर पॉइंट लिख लेते हैं और इंटर बटन प्रेस कर रहे हैं। पावर पॉइंट ओपन हो रहा है और इसमें आपको हम दिखाते हैं चीज़ों को। थोड़ा सा एक मिनट वेट कीजिएगा और आप देखिएगा। जैसे कि अगर यहाँ पर से बोला है कुछ भी हम चीज़ें को लिख दिए हैं, यानी कि अब हम इसका ना आ, मतलब लेआउट बदलना चाहेंगे, तो जो ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इसे इसे क्या क्या कहा जाता है, तो इसको स्लाइड का लेआउट कहा जाता है। तो जब स्लाइड का लेआउट आपको बदलना हो तो उसके लिए आपको होम में आना होगा और होम में यहाँ पे स्लाइड नाम का आपको ग्रुप दिखेगा और इसमें देखिएगा यहाँ पे लेआउट नाम का भी फंक्शन दिखेगा, जिसपे ले जाइएगा तो स्लाइड लेआउट लिखेगा और उसके जस्ट नीचे एक डिस्क्रिप्शन टाइप का लिखेगा और उस डिस्क्रिप्शन में ये लिखेगा कि change the layout of your slide, यानी कि आप अपने स्लाइड का लेआउट बदलने के लिए इस फंक्शन का आप उपयोग करेंगे। तो जब आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो देखिएगा यहाँ पर से स्लाइड टाइटल है तो वो ऑप्शन में था तो ये तो आंसर होगा ही। स्लाइड एंड कंटेंट है ये भी होता है, सेक्शन हेडर है, टू कंटेंट है, कंपेयर है और भी कई सारी चीज़ें। तो मान लिया टाइटल एंड कंटेंट्स जब हम लेते हैं तो इसके तौर पे अगर आप हम, हमको आपको दिखाते हैं कुछ चीज़ें जो है आप यहाँ पर से देख सकते हैं। तो जैसे देखिएगा कि इसमें यहाँ पर से आपके पास यहाँ पर से कुछ ऑप्शन दिया, एक ऑप्शन दिया टेबल का, दूसरा चार्ट का, तीसरा स्मार्ट आर्ट का, फिर यहाँ पर से थ्री डी मॉडल्स का, फिर पिक्चर का, फिर वीडियो का, फिर यहाँ पर से इंसर्ट वीडियो, एक ऑनलाइन वीडियो, एक आपको कंप्यूटर के अंदर वीडियो, फिर सिंबल का। लेकिन यहाँ पर कोई भी जो लेआउट है वो एनिमेशन से नहीं जुड़ा हुआ है, यानी कि जो लेआउट होता है कहीं पर भी आप एनिमेशन नाम का वर्ड आप इसमें इस्तेमाल किया हुआ नहीं देखेंगे ना। तो इसके अंदर आप ऑप्शन का आप देखिए लिस्ट क्या होता है, तो यहाँ पे बुलेट्स देखे दिया हुआ है और इंटर बटन अगर प्रेस करके अगर हम कुछ लिखते जाते हैं तो एक लिस्ट क्रिएट होता है। तो यानी कि जो ये क्वेश्चन देख रहे थे कि लिस्ट बनाना वो भी होता है, चार्ट नाम का भी फंक्शन होता है, टाइटल्स भी होता है। टाइटल्स का मतलब आप हेडिंग देते हैं, जैसे कि अगर आपको एग्जांपल के तौर पे आपको दिखाएं तो ये देखिए टाइटल हो गया ऊपर और ये नीचे सब टाइटल हो गया। सब टाइटल में आप जो भी चीज़ लिखना चाहें एक लिस्ट बना के भी लिख सकते हैं, या तो फिर आप इसे हटा के आप कोई चार्ट भी बना सकते हैं, इस पर क्लिक कीजिएगा तो चार्ट भी बन जाएगा। या फिर और भी कई तरह के, जैसे अगर आप कोई पिक्चर लाना चाहते हैं तो पिक्चर भी ला सकते हैं इस पर क्लिक करके, या तो फिर अगर आप कोई वीडियो लाना चाहते हैं तो आप वीडियो भी ला सकते हैं। इसी प्रकार से हर तरह का काम किया जाता है, लेकिन इसमें एनिमेशन नाम का कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता। तो मेरे अनुसार से तो इसका आंसर एक नंबर होना चाहिए था। बाकी आप, आप खुद से भी प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं, समझ सकते हैं। हालांकि ये पहला क्वेश्चन नहीं है जिसे हम मतलब वीडियो के दौरान हम इसे गलत बोल रहे हैं। एक दो क्वेश्चन और भी हम पढ़े हैं जिसमें कि उसका आंसर गलत दिया हुआ था, वो था पावर पॉइंट का ही शायद, या फिर एक्सेल का क्वेश्चन था, जब उसमें आ, क्या बोलते हैं उसे स्मार्ट आर्ट का क्वेश्चन दिया हुआ था, स्मार्ट आर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो उसमें हम कुछ चीज़ें फॉल्ट देखे थे। उसमें पिरामिड में उसमें आंसर दिया था तीन, जबकि उसमें पिरामिड में चार ऑप्शन होता है, उसके अंदर चार ऑप्शन होता है, लेकिन वो तीन दिया था। आपको उसके बारे में भी अगर आ, पता नहीं किस वीडियो में हम बताए थे, लेकिन अभी याद तो नहीं है, लेकिन हम बताए थे जरूर कि एक वीडियो में उसके बारे में। फिर अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि डॉट मैट्रिक्स और ब्रांड, डॉट मैट्रिक्स और ब्रांड प्रिंटर किस प्रकार के प्रिंटर होते हैं, यानी कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है और ब्रांड प्रिंटर जो है वो किस प्रकार के प्रिंटर से जुड़े हुए होते हैं, तो वह इंपैक्ट प्रिंटर होते हैं। देखिए क्लासिफिकेशन, अगर क्लासिफिकेशन ऑफ प्रिंटर की अगर बात करें तो दो प्रकार की होता है, एक इंपैक्ट इम्पैक्ट प्रिंटर, एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और ब्रांड प्रिंटर जैसे चीज़ें और भी इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। लेकिन ये जो आप अपने क्वेश्चन देख रहे थे कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और ब्रांड प्रिंटर्स जो है वो किस प्रकार के प्रिंटर होते हैं, तो ये इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं। उसके बाद फिर अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर कि M S M S Word में निम्नलिखित में से किस की यानी कि कुंजी यानी कि कौन सा शॉर्टकट की का उपयोग तालिका, तालिका समझते हैं ना, मतलब टेबल को आप go to the previous cell में आप यानी कि जैसे आ, कोई सेल में मतलब ए नंबर सेल में अगर हमको बी नंबर सेल में जाना है तो टैब बटन प्रेस करेंगे, और फिर से अगर आपको फिर से रिवर्स आना है, पीछे आना है, तो उसके लिए बस आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, शिफ्ट के साथ टैब बटन प्रेस करना है। ये कोई बड़ी बात नहीं, बहुत बड़ी क्वेश्चन नहीं है, बस ये पूछ रहा है कि टैब बटन जब प्रेस करते हैं तो हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं, और शिफ्ट के साथ जब टैब बटन प्रेस करेंगे तो क्या होगा, तो हम लोग रिवर्स आएंगे पीछे की ओर। अगर आप इसके बारे में भी अगर प्रैक्टिकल जानना चाहते हैं तो ये एम एस वर्ड ओपन कर लेते हैं और इसमें हम एक छोटा सा टेबल बना देते हैं। अब टेबल बना दिए तो अभी हम ये टेबल में है, अगर हम टैब बटन प्रेस किए तो अगले चले में चले गए, और शिफ्ट के साथ अगर टैब बटन प्रेस करेंगे तो फिर से वही रिवर्स आ गए। बस यही इसका आंसर था। फिर क्वेश्चन इसका क्वेश्चन ये जो ये है, सॉरी आंसर जो है ये सही है कि जैसे कि अगर समझ लीजिए एक बार और अच्छे से समझा देते हैं कि अगर ए नंबर ए नंबर कॉलम में है, ठीक है, और हमको बी नंबर में जाना है तो हमें क्या करते हैं, टैब बटन प्रेस करते हैं तो आगे की ओर हम इसे बढ़ जाते हैं। तो जब शिफ्ट के साथ अगर हम टैब बटन प्रेस करेंगे तो फिर से क्या होगा कि रिवर्स होके हम आ जाएंगे। बस यही चीज़ बताना था। फिर क्वेश्चन है चौदह नंबर की निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक पंक्ति, पंक्ति मतलब रो की चयनित यानी सेलेक्टेड सेलों को मर्ज करने पर मर्ज करके एक बड़ी सेल के रूप में परिवर्तित किया जाता है, तो मर्ज इन सेंटर का। मर्ज इन सेंटर होता कहाँ पे है, तो ये एक्सेल का क्वेश्चन है। जैसे अभी हम कुछ सेल को यहाँ पर से जो लिखा हुआ उसे मिटा देते हैं और हम जैसे कुछ सेल को इस प्रकार से सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको होम में जाना है। होम में आप यहाँ पर से मर्ज एंड सेंटर नाम का आपको ऑप्शन दिखेगा। होम के अंदर एक अलाइनमेंट ग्रुप होता है, उसमें मर्ज एंड सेंटर नाम का ऑप्शन दिखेगा। आपको इस पर क्लिक कीजिएगा तो वो एक बड़ी सेल बन जाएगा, यानी कि उसके अंदर जो रो कॉलम था वो क्या होगा, मर्ज हो गया। फिर क्वेश्चन नंबर है पंद्रह कि किसी स्लाइड, किसी स्लाइड में यदि आप एक वृत्ताकार स्टाइल में कुछ टेक्स्ट सामग्री यानी कि कुछ टेक्स्ट चीज़ें आप रखना चाहते हैं, उसमें लिखना चाहते हैं, इसमें से कौन सा विकल्प चुनेंगे, तो इसके लिए हमें वर्ड आर्ट चुनना होगा। वर्ड आर्ट नाम का ऑप्शन होता कहाँ है, तो यहाँ पर से स्लाइड बोल रहा है, स्लाइड का नाम जैसे ही आता है तो आप समझ लीजिएगा कि पावर पॉइंट है। तो अब यहाँ पर से वर्ड आर्ट होता कहाँ है, तो इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो जब इंसर्ट में यहाँ पर से एक टेक्स्ट ग्रुप नाम का दिखाई देगा, तो इसमें जब टेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, वर्ड आर्ट पे क्लिक कीजिएगा, तो पहले टेक्स्ट पे आ गए फिर वर्ड आर्ट में आ गए। तो वर्ड आर्ट में कई तरह के आपको यहाँ पर से डिजाइन मिलेगा। उसमें देखिएगा स्क्वायर फॉर्म में क्या होगा, चीज़ों का आप लिख सकते हैं। इसमें आप जो भी चीज़ें लिखना है, जैसे अगर हम यहाँ पर से लिखेंगे कंप्यूटर क्लास, तो इस प्रकार से आप चीज़ें लिख सकते हैं। और इसे आप जिस भी प्रकार का डिजाइन वगैरह देना चाहेंगे, आप इस तरह का कोई भी तरह का डिजाइन जो होगा फॉर्मेट में जाने के बाद आप उसका डिजाइन आप अपने अनुसार से आप इसका डिजाइन दे सकते हैं। तो जैसा कि आपने स्क्रीन पे आप देख रहे हैं।
फिर क्वेश्चन नंबर है सत्तर सॉरी सोलह है, पंद्रह के बाद सोलह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प रो की ऊंचाई को सामग्री के अनुसार बदल देगा, यानी कि अगर रो की हाइट जो है वो किसके अनुसार से बदलेगा, तो रो में जो डाटा लिखा हुआ उसके अनुसार से वो क्या करेगा, बदलेगा। तो उसके लिए कौन सा ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे, तो रैप टेक्स्ट का। चलिए इसके बारे में भी आपको हम प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं और इसका शॉर्टकट की भी आपको बताएंगे कि अल्ट प्लस इंटर होता है। जैसे आपको हम यहाँ पर से लिखें टोटल, ठीक है, अब टोटल लिखने के बाद हम यहाँ पर से अमाउंट लिखना है तो अमाउंट लिखें। अब ये देखिएगा कि सेल का साइज जो है इतना ही तक है, यहाँ तक ही है, लेकिन टेक्स्ट आगे तक चला गया। तो इस पर क्लिक करेंगे और ऊपर में आप होम में आइएगा और अलाइनमेंट ग्रुप के अंदर रैप टेक्स्ट नाम का फंक्शन होता है और इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो रो का हाइट क्या होगा, बढ़ जाएगा और उसी का अंदर क्या होगा, टेक्स्ट लिखा जाएगा। इसके लिए एक और ऑप्शन भी है, अगर आप सेल का साइज बड़ा भी है छोटा भी है कोई दिक्कत नहीं, आप जैसे यहाँ पर से टोटल लिखें, जैसे यहाँ पे लिख दिए टोटल, ठीक है, टोटल लिखने के बाद आपको अल्ट के साथ इंटर बटन, अल्ट के साथ आपको इंटर बटन प्रेस कर देना, उसके बाद फिर आप यहाँ पर से अमाउंट लिख सकते हैं। यानी कि आप जो रैप टेक्स्ट यूज कर रहे थे उसका शॉर्टकट की क्या होता है, तो अल्ट प्लस इंटर होता है। आप दो ऑप्शन से भी कर सकते हो, होम पे क्लिक करके अलाइनमेंट ग्रुप में रैप टेक्स्ट ऑप्शन होता है उस पर भी क्लिक करके एक ही सेल के अंदर एक से अधिक लाइन बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, या तो फिर आप अल्ट के साथ इंटर बटन प्रेस करके लिख सकते हैं। उसके बाद फिर अगला क्वेश्चन है, फिर सत्रह नंबर क्वेश्चन है, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी वर्कशीट में एक क्षेत्र किसे फॉर्मेटिंग को कॉपी करके दूसरे क्षेत्र में लागू करने की विधि होता है, तो उसके लिए हमें फॉर्मेट पेंटर का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए फॉर्मेट पेंटर क्या होता है कि एक स्टाइल को कॉपी करने का एक फंक्शन होता है। कैसे किया जाता है इसके बारे में भी आप प्रैक्टिकल देखिएगा। आप जैसे हम यहाँ पर से एक नया वर्कशीट ले लेते हैं, थोड़ा इसे हम आपको जूम करके आपको स्क्रीन पे दिखा देते हैं। जैसे हम यहाँ पर से कुछ भी चीज़ें हैं जो आप इंटर बटन प्रेस कर करके हम यहाँ पर से लिख दिए, अब ये लिखे और हम इसे क्या किए, सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद इसका कलर रेड कर दिए, इसे हाईलाइट कर दिए, इसका फॉन्ट साइज बढ़ा दिए और उसके बाद बोल्ड कर दिए। इस तरह का फंक्शन इसमें हम स्टाइल अप्लाई कर दिए। उसी तरह से कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर भी जो है हम नए तरीका का एक वर्ड लिख लेते हैं। अब हम चाहते हैं कि ये जो स्टाइल है इसमें भी आ जाए, तो बस इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर होम के अंदर क्लिप बोर्ड के अंदर जैसे देखिएगा तो एक फॉर्मेट पेंटर नाम का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कीजिएगा और बस इसको सिर्फ सेलेक्ट कर दीजिएगा तो इसका सभी स्टाइल क्या होगा, इसमें भी अप्लाई हो जाएगा। यानी कि जो फॉर्मेट पेंटर होता है उसका इस्तेमाल सिर्फ स्टाइल को कॉपी करने के लिए किया जाता है। तो आप ये जो क्वेश्चन आपने स्क्रीन पे देख रहे थे सत्रह नंबर, इसका आंसर ये आप दो नंबर होगा फॉर्मेट पेंटर। यानी कि फॉर्मेट पेंटर के जरिए आप किसी भी सेल में कुछ स्टाइल लगाए हैं, कुछ फॉर्मेटिंग किए हैं और उसी फॉर्मेटिंग को अगर आप दूसरे सेल में आप रखना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, तो उसके लिए फॉर्मेट पेंटर का इस्तेमाल करेंगे। फॉर्मेट पेंटर कहाँ पे होता है, तो होम के अंदर क्लिपबोर्ड ग्रुप होता है, तो क्लिपबोर्ड ग्रुप में ही वो फॉर्मेट पेंटर फ़ंक्शन जो है वो अवेलेबल होता है। फिर क्वेश्चन नंबर अठारह है कि एम एस पावर पॉइंट में ग्रिड को दिखाने के लिए और छुपाने के लिए कौन सा शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है? तो शिफ्ट प्लस एफ़ नाइन का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ये पावर पॉइंट ओपन है, अब यहाँ पर ग्रिड लाइन किसे कहते हैं? तो एक्सेल में भी अगर आप देखिए, देखते होंगे कि जो रो का मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो लाइनिंग खींचा हुआ रहता है, यानी कि रो और कॉलम का जो लाइनिंग होता है, उस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं? ग्रिड लाइन बोलते हैं। और वही चीज़ को आप यहाँ पर से पावर पॉइंट में अगर आप F9 बटन प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे वो उससे क्या होगा? तो उससे यह होगा कि आपके स्क्रीन पे पूरा ग्रिड लाइन आ जाएगा, यानी कि रो और कॉलम में जिस तरह से लाइनिंग होता है उस प्रकार से लाइनिंग इसमें भी आ जाएगा। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, और इसका शॉर्टकट की होता है, यानी कि पावर पॉइंट के अंदर ग्रिड लाइन को हाइड करना या फिर शो करने का शॉर्टकट की क्या होता है, तो शिफ्ट प्लस एफ़ नाइन होता है। उसके बाद फिर अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर की एम एस पावर पॉइंट में शुरुआती से अगर स्लाइड को देखना है तो इसके लिए कौन से शॉर्टकट के इस्तेमाल करेंगे, यानी कि एम एस पावर पॉइंट में शुरू से स्टार्टिंग से कोई भी स्लाइड को शो कराना है तो उसके लिए कौन सा बटन इस्तेमाल किया जाएगा, तो सिर्फ एफ फाइव बटन जो होता है उसका इस्तेमाल करके हम लोग स्लाइड को देख सकते हैं। यानी कि स्लाइड शो करने का शॉर्टकट की क्या होता है, तो पावर पॉइंट में एफ फाइव होता है। ये आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसका शॉर्टकट की लिखा हुआ है। फिर क्वेश्चन नंबर है 20 कि लेजर प्रिंटर में छवि को किसके द्वारा कागज पर अतिरिक्त किया जाता है, यानी कि अगर आप लेजर प्रिंटर इस्तेमाल कर रहे हैं और लेजर प्रिंटर के द्वारा आप अपने डॉक्यूमेंट में जो भी चीज़ें फोटोज है या फिर कुछ टेक्स्ट लिखे हुए हैं और उसे आप प्रिंट कर रहे हैं तो किसके द्वारा प्रिंट होगा, तो उसमें एक ड्रम होता है, ठीक है ना, याद रखिएगा एक ड्रम होता है। तो ड्रम के जरिए आप उसमें चीज़ों को पेज में जो चीज़ें होती हैं आप उसमें छापते हैं। कैसे छापेंगे, तो लेजर प्रिंटर में अगर हम लोग छापना है कोई भी चीज़, अगर लेजर लेजर प्रिंटर यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ड्रम का इस्तेमाल किया जाता है कि चीज़ों को आपके पेज पे छापने के लिए। फिर क्वेश्चन नंबर 21 है कि सेल स्टाइल को एक वर्कबुक से दूसरे में कॉपी करने के लिए मर्ज स्टाइल विकल्प का उपयोग किया जाता है, जो कि डैश डैश मेन्यू में पाया जाता है। तो सेल स्टाइल मेन्यू जो होता है उसमें पाया जाता है। ये आप सेल स्टाइल मेन्यू होता कहाँ पे, तो होम के अंदर यहाँ पर से देखिएगा तो इसके अंदर बहुत सारे मेन्यू बने हुए, सॉरी यहाँ पे ग्रुप बने हुए होते हैं। जैसे आप यहाँ पर से देख सकते हैं क्लिपबोर्ड ग्रुप है, फॉन्ट है, अलाइनमेंट है, नंबर है, स्टाइल है। तो स्टाइल के अंदर सेल स्टाइल नाम का ऑप्शन दिखेगा। जब सेल स्टाइल में जाइएगा तो सबसे नीचे में देखिएगा तो मर्ज स्टाइल नाम का ऑप्शन आपको दिखाई देगा यहाँ पर से नीचे में। तो मर्ज स्टाइल नाम का ऑप्शन से हम ये काम कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा कि मर्ज स्टाइल, यहाँ पर से क्या क्वेश्चन दे रहा है कि मर्ज स्टाइल विकल्प जो है कहाँ पे उपयोग किया जाता है, तो सेल स्टाइल में जाएंगे, उसके अंदर हमें मर्ज स्टाइल नाम का ऑप्शन मिलेगा। इसका स्टेप क्या है एक बार फिर से प्रैक्टिकल जान लीजिए कि होम में गए और मर्ज स्टाइल में हमें जाना, उसके लिए सेल स्टाइल में जाना होगा और सबसे नीचे में मर्ज स्टाइल नाम का ऑप्शन हमें स्क्रीन पे दिखेगा, जिस तरह के अभी आपको हम प्रैक्टिकल करके दिखाएं। फिर क्वेश्चन नंबर 22 है कि मेल मर्ज को पूरा करने से करने से पहले पूर्वावलोकन के लिए निम्नलिखित में से किस टैब का प्रयोग किया जाता है? तो प्रीव्यू योर लेटर का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि प्रीव्यू योर लेटर पे क्लिक कीजिएगा तो उससे क्या होगा कि आप अपने आ, मतलब फाइनल करने से पहले आप अपने लेटर को देख सकते हैं, प्रीव्यू कर सकते हैं कि वो आपका कैसा प्रिंट में आएगा, कैसा दिखाएगा, या फिर आ, किस तरह से आप किसी के पास भेजेंगे, उसका मतलब लेआउट कैसा रहेगा, डिजाइन कैसा रहेगा, उसके लिए आप प्रीव्यू योर लेटर पर क्लिक करके आप देख पाते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर तेईस है, तेईस नंबर क्वेश्चन यह है कि किसी वर्कशीट में पहले कॉलम की पांचवी कॉलम पर के साथ तुलना करते समय सुविधा के लिए दूसरे लेटर सॉरी दूसरे लेकर चार फोर्थ नंबर जो कॉलम है उसको छिपाने की आवश्यकता होती है। तुलना का तुलना हो जाने के बाद अगर हमें इसे फिर से बाद में अनहाइड करना है तो उसके लिए क्या आवश्यक जरूरी होगा, या फिर कैसे इससे क्या इसका एक प्रोसेस होगा, क्या टूल्स होगा इसका। यानी देखिए क्वेश्चन को आम एक भाषा में हम आपको समझाते हैं। क्वेश्चन बस ये कहना चाह रहा है कि अगर वर्कशीट में कुछ हम तुलना कर रहे हैं, एक कंपेयर कर रहे हैं जिसमें बहुत सारे सेल है, तो पांच नंबर के पहले जो चार नंबर कॉलम होते हैं उस कॉलम को हमें हाइड कर दिए, और हाइड कर दिए अगर उसे फिर से हमें वापस लाना है तो उसके लिए क्या ऑप्शन होगा, या फिर अगर हमें हाइड ही करना है तो उसके क्या ऑप्शन होगा। तो उसका ऑप्शन यह है कि हमें होम पे क्लिक करेंगे, फिर फॉर्मेट में जाएंगे, फिर विजिबिलिटी नाम का ऑप्शन होगा, उसमें हाइड और अनहाइड जैसा ऑप्शन अवेलेबल होता है। यानी किसी भी कॉलम को या फिर किसी भी रो को हाइड करना है या फिर अनहाइड करने तो क्या तरीका है उसका, तो आप होम पे तो यहाँ पे क्लिक किए ही हैं, आप साथ में आपको फॉर्मेट में जाना होगा। फॉर्मेट में जाने के बाद एक लिस्ट ओपन होगा, इसमें देखिएगा विजिबिलिटी नाम का ऑप्शन दिखाई देगा और इसमें हाइड एंड अनहाइड नाम का ऑप्शन है। आप जिसका इस्तेमाल करेंगे उस प्रकार से फंक्शन ये काम करेगा। अगर हाइड करने के लिए बोल रहा है तो आप हाइड का इस्तेमाल कीजिए, अनहाइड करने के लिए बोल रहा है तो आप अनहाइड का इस्तेमाल कीजिए। फिर क्वेश्चन नंबर 24 है कि माउस पॉइंटर की एक काली ऊर्ध्वाधर यानी कि जो आ, काली जो है, काली मतलब ऊर्ध्वाधर जो है वो उसका क्या मतलब होता है। इसके देखिए कुछ ज़्यादा ही मतलब कस के हिंदी लिख दिया है, लेकिन ये जो एक वर्टिकल जो ऑप्शन जो आपके कर्सर में अगर किसी भी टेक्स्ट फाइल में जो लिखते हैं तो वो देखते हैं क्या होता है, ब्लिंक करते रहता है। तो ब्लिंकिंग लाइन को किस नाम से जाना जाता है, यहाँ पर से क्या बोल रहा है कि वर्टिकल ब्लिंकिंग लाइन को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको और दूसरे किस नाम से जाना जाएगा, तो इंसर्ट पॉइंटर के नाम से जाना जाता है, यानी कि हिंदी में बोले तो सिमलन बिंदु के नाम से जाना जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर 25 है कि किसी प्रस्तुति, प्रस्तुति क्या होता है, प्रेजेंटेशन जो शो करता है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो व्यू होता है वो शो करता है, उसी को कहा जाता है प्रस्तुति। प्रस्तुति मतलब प्रेजेंटेशन। किसी प्र, प्रस्तुति में सभी स्लाइड के लिए संग, संक्रमण प्रभाव रिसेट करते समय उपयोग करने के लिए सबसे अच्छा दृश्य क्या होगा? तो स्लाइड व्यू, सॉरी इसका स्लाइड सॉर्टर व्यू होगा। सर, स्लाइड सॉर्टर व्यू क्या, देखिए यहाँ पर से क्यों इसका आंसर स्लाइड सॉर्टर व्यू दिया। यहाँ पर से यह क्वेश्चन था कि क्वेश्चन को एक बार अच्छे से समझ लेते हैं कि किसी प्रस्तुति में सभी स्लाइड के लिए संक्रमण प्रभाव सेट करते समय उपयोग करने के लिए सबसे अच्छा दृश्य कौन सा होगा? तो स्लाइड सॉर्टर व्यू होगा। स्लाइड सॉर्टर व्यू से होता क्या है, तो चलिए आपको पावर पॉइंट में ही आपको ओपन करके दिखाते हैं कि स्लाइड सॉर्टर व्यू होता कहाँ पे है। तो सबसे पहले नंबर व्यू में जाएंगे और इसमें स्लाइड सॉर्टर व्यू नहीं रहेगा। उसमें क्या होगा कि जितने भी स्लाइड रहेगा वो सभी स्लाइड वो होगा छोटा एक थंबनेल्स टाइप के आपके स्क्रीन पे शो करने लगेगा। जैसे अभी ये स्लाइड दूसरा नंबर पे, इसको पहला नंबर पे करना चाहते हैं तो इसे उठा के इधर कर देंगे। तो ये आप अपने अनुसार से एडजस्ट करने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसी के लिए हम लोग क्या करते हैं, स्लाइड सॉर्टर व्यू का इस्तेमाल करते हैं, जो कि व्यू मेन्यू के अंतर्गत होता है। फिर क्वेश्चन नंबर 26 है कि एक एक्सेल स्प्रेडशीट में, एक एक्सेल स्प्रेडशीट में फार्मूला के फार्मूला में आर्गुमेंट जो होता है उसे अलग अलग करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है, यानी कि कौन सा सिंबल का प्रयोग किया जाएगा? तो कॉमा सिंबल का प्रयोग किया जाएगा। कॉमा सिंबल का कैसे प्रयोग होगा, जैसे दो अलग अलग सेल है और उसे आपको अलग अलग, जैसे मतलब एक सेल यहाँ है, एक सेल अलग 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 जगह पे सेल लिखा हुआ है और वो सभी सेल को आपको सेलेक्ट करना है, तो कॉमा दे देकर क्या करेंगे, आप सेलेक्ट करेंगे। कैसे सेलेक्ट कीजिएगा, तो चलिए एक्सेल में एक बार हम थोड़ा सा सीख भी लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर लिख दिए पचास और हम यहाँ पर लिख दिए जैसे बीस और यहाँ पर लिख दिए हम यहाँ पर से तीस और सभी सेल को आपको जोड़ना है यहाँ पे, तो आप क्या करेंगे, इक्वल टू देंगे। और आप देखिए इसका जोड़ने का दो तरीका है, एक तो सम का देकर होता है, दूसरा इस पर क्लिक किए फिर यहाँ पर से कॉम प्लस का भी दे सकते हैं, या फिर अगर हम सम का फॉर्मूला लगाते हैं, ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं, तो इस पर क्लिक किए, फिर कॉमा दिए, फिर इस पर क्लिक किए, फिर कॉमा दिए, फिर इस पर क्लिक किए, उसके बाद फिर ब्रैकेट बंद करके इंटर प्रेस किए। तो यानी अलग अलग सेल करने के लिए हमें क्या करना होता था, इसमें कॉमा देना पड़ता था। फिर क्वेश्चन नंबर है सत्ताईस है कि निम्नलिखित में से कौन से विकल्प का उपयोगकर्ताओं द्वारा उपयोग किए जाने वाले फोल्डर की सूची प्रदर्शित करता है? तो रिसेंट फाइल, यानी कि जो हमारे द्वारा कंप्यूटर यूजर जो है, हम है कंप्यूटर यूजर, तो उसके हमारे द्वारा अगर किसी भी तरह का कुछ भी चीज़ें यूज़ किया जाता है तो उसके फोल्डर जो होता है उसके लिस्ट बनता है, उसे हम लोग रिसेंट फाइल के नाम से जानते हैं। रिसेंट फाइल इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसे मतलब जो अभी रिसेंटली जो फाइलें यूज़ किया गया है उसी का वो लिस्ट दिखाता है। तो इसका आंसर क्या होगा, ये होगा। अगर रिसेंट फाइल को अगर रन के द्वारा ओपन करना है तो विंडो के साथ आप आर प्रेस कीजिए, उसमें R E C E N T लिखिए और इंटर बटन प्रेस कर दीजिए, तो जो रिसेंटली जो भी फाइल वगैरह यूज हुआ होगा वो सभी का लिस्ट आपके स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से वो शो करने लगेगा, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो इस तरह से आप शो करा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है कि निम्नलिखित में से कौन सा सीपीयू की अभिगमता गति को बढ़ाता है, यानी कि उसके पावर जो होता है उससे और ज़्यादा बढ़ाता है। तो सीपीयू को और गति बढ़ाने के लिए हमें कैश मेमोरी का इस्तेमाल करते हैं। कैश मेमोरी देखिए कंप्यूटर के अंदर बहुत कम होता है और कैश मेमोरी को किंग ऑफ मेमोरी कहा जाता है, जो कि सीपीयू से भी ज़्यादा क्या होता है, फास्ट चलता है। तो ये इसका आंसर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर 29 है कि निम्नलिखित में से कौन सा विंडो एक्सपी का एक बुनियादी घटक नहीं है। तो टर्मिनल जो होता है उसका मतलब बुनियादी घटक नहीं है। बुनियादी घटक मतलब यह हो गया कि सभी फीचर्स हैं लेकिन ये फीचर्स नहीं होगा। तो देखिएगा जो स्क्रीन पे फाइल और फोल्डर शो करता है उसे हम वो आइकन्स कहते हैं। मेन्यू होता है, पॉइंटर होता है, लेकिन उसमें टर्मिनल नाम का कोई भी ऑप्शन नहीं होता है। फिर क्वेश्चन नंबर 30 है कि निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट की का प्रयोग विषय वस्तु छिपाने वाले पेस्ट कंटेंट को फंक्शन के लिए उपयोग किया जाता है। तो कंट्रोल प्लस कंट्रोल प्लस भी का उपयोग किया जाता है। जी हाँ, अगर आप कंट्रोल प्लस एक्स से कट करते हैं या फिर कंट्रोल प्लस सी से कॉपी करते हैं तो उसे अगर वो हाइड हो जाता है, लेकिन उसे फिर से वापस लाने के लिए स्क्रीन पे कहीं पर दूसरे जगह पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस भी का उपयोग करते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम हुआ हो आवाज़ में या फिर किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम उसे सुधारेंगे। हालांकि हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा, तो वहाँ पर से संपर्क करके हमसे क्वेश्चन भी ले सकते हैं या फिर एक्सेल का पीडीएफ या फिर एक्सेल का नोट्स आप भी ले सकते हैं। साथ ही आप BELTRON का कुछ क्वेश्चन भी ले सकते हैं। तो अगर आपको इस तरह का चीज़ें आपको चाहिए तो हमारे वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर मिलेगा, तो आप नंबर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वो नंबर से फ़ोन भी कर सकते हैं उस नंबर पे, या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिए, इस तरह का वीडियो आपको मिलते रहेगा। और कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।